हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और मुझे तो आप देख ही रहे हैं ना, मैं तो एकदम बढ़िया हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो जल्दी जाकर इंस्टाग्राम पर आप हमें देख सकते हैं कि हाँ मैं कितनी बढ़िया हूँ। <laughs> तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज है सैटरडे और आज का जो मेरा ब्लॉग है वो हो रहा है मॉर्निंग से स्टार्ट। यहाँ पर मैंने क्लीनिंग कर ली है घर की, आप देख सकते हैं ना पूरा घर साफ़ सुथरा हो गया है। और अभी मैं बनाने वाली हूँ अपने घर का बजट। आ, हमारे किचन में क्या क्या चीज़ें ख़त्म हो गई उनको मैं लिखने वाली हूँ। लिख लेती हूँ ग्रॉसरी जो भी होती है, क्योंकि जब मार्केट जाते हैं तो दिमाग से निकल जाता है कि हाँ हमारे किचन में ये चीज़ की कमी है, तो मैं पहले इसको लिख लेती हूँ। और जब मार्केट जाती हूँ तो यही पर्चा उठाकर मैं चली जाती हूँ और सामान लेके आ जाती हूँ। तो यहाँ पर मैं लिख रही हूँ क्या क्या चीज़ मुझे लेके आनी है, इस तरह से मैं करती हूँ। और एक Budget Plan करना ना बहुत ही सही रहता है और हम सबको करना चाहिए। इसी के अकॉर्डिंग अगर हम अपने घर को मैनेज करते हैं तो बहुत ही अच्छे से हो जाता है हमारे घर की सारी चीज़ें। तो आज मैंने ब्रेकफास्ट में बनाई थी स्प्राउट्स, बट उसका वीडियो मैं नहीं बना पाई क्योंकि आज का हमारा ब्रेकफास्ट था वो बहुत ही जल्दी हो गया, तो फिर मैं उसका वीडियो नहीं बना पाई। पर कोई नहीं, अभी मैं चलती हूँ किचन में क्योंकि आज मैं बनाने वाली हूँ खाने में कढ़ी और चावल, रोटी और सब्जी, ये सब मैं बनाने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने लिया है बेसन। तो सबसे पहले हम कढ़ी के लिए पकौड़ियाँ बनाएंगे, तो उसके लिए बेसन में डालेंगे हम थोड़ा सा नमक और हींग। सारी चीज़ों को मैं रख लेती हूँ पास में ही, जिससे हमें चीज़ें बार बार उठानी नहीं पड़े और हमारे हाथ भी गंदे हो जाते हैं, जिससे हमारे जो भी कंटेनर्स होते हैं, जो भी डिब्बे होते हैं ना, सब गंदे हो जाते हैं। तो मैं पहले उनको रख लेती हूँ निकाल के, उसके बाद मैं उनको पोंछ के वापस उसी जगह लगा देती हूँ। तो यहाँ पर बेसन में मैंने डाली है थोड़ी हींग और थोड़ा नमक। इस इसका अच्छे से एक बैटर तैयार कर लेते हैं। देखिए एक, एक भी इसमें लम्स नहीं होने पाए, इस तरह से हम पूरा अच्छे से बैटर इसको फेंट लेते हैं बेसन को। उसके बाद आ, मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा खाने वाला सोडा, क्योंकि मैं इसको तुरंत बना रही हूँ। अगर हम बेसन को थोड़ी देर रख देते हैं फेंट कर तो बहुत ही ये सॉफ्ट पकौड़ी बनती है, बट मुझे वैसे भी लेट हो गया है तो मैं आ, इसमें इसलिए मैंने थोड़ा सा इसमें खाने वाला सोडा डाल दिया और बस इसको फटाफट से हम बना लेते हैं। कढ़ाई में डाला है मैंने तेल और फटाफट से इसकी पहले हम पकौड़ियाँ बना लेते हैं। और आज मैं ना बिल्कुल यूपी के तरीके से बना रही हूँ, बिल्कुल Simple तरीके से कढ़ी। अगर आपने यूपी आए हैं और आपने खाई होगी ना कढ़ी, तो आपको इसी तरह से कढ़ी मिलेगी। हमारे इटावा और कानपुर साइड में इसी तरह से कढ़ी बनाई जाती है, बहुत ही Simple तरीके से, बिना प्याज लहसुन की। और मुझे सच में यही वाली कढ़ी अच्छी लगती है, मुझे प्याज वाली कढ़ी बिल्कुल भी पसंद नहीं है और मैंने कभी खाई भी नहीं है। तो फिर जो होता है ना, जब कोई चीज़ खाते नहीं तो वो चीज़ अच्छी भी नहीं लगती है, तो कभी खाई भी नहीं है मैंने और बनाई भी नहीं है, दोनों ही बातें हैं। तो यहाँ पर देखिए फटाफट से मैंने यहाँ पर पकौड़ियाँ बना ली हैं। छोटी छोटी सी पकौड़ियाँ इसकी बनाई जाती हैं, क्योंकि कढ़ी में डालने के बाद ये और भी ज़्यादा फूल जाती है तो बड़ी हो जाती है ना, इसलिए मैंने छोटी छोटी सी पकौड़ियाँ बना ली हैं। देखिए अब ये जो बचा हुआ बेसन है इसका हम इस ये हम कढ़ी में डाल के बनाएंगे। तो इसमें मैं डाल देती हूँ दही। ये दही खट्टा है और ये बहुत ही गाढ़ा दही है, घर का दही है और खट्टा दही है। कढ़ी के लिए हमें खट्टा दही ही चाहिए चाहिए होता है। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, कढ़ी बेसन को और दही को अच्छे से मिक्स करके इसको रख देते हैं साइड में। यहाँ पर देखिए एक बर्तन में हम डालेंगे थोड़ा सा तेल, इसमें डालेंगे हम थोड़ी हींग और थोड़ा सा डालेंगे इसमें हम हल्दी पाउडर। बस थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसको अच्छे से हम पहले हल्दी को पका लेंगे, जिससे हमारी कढ़ी में जो है ना एक अजीब सी स्मेल ना आए हल्दी की। और जब भी मैं अपनी वीडियो एडिट करती हूँ तो हमेशा ये सब्जी वाला आता, इतनी तेज़ चिल्लाता है ना, सब सच में इतना इरिटेट हो जाती हूँ मैं कि क्या बताऊँ। पर चलो कोई नहीं, अब सबका काम है, वो तो अपना काम करेंगे ही, है ना। <laughs> तो चलो अभी देखिए यहाँ पर जो भी मैंने गोल बना के रखा था बेसन और दही का, वो मैंने डाल दिया है इसमें, इस भगोने में। और इसको हम अच्छे से चलाएंगे क्योंकि इसमें एक भी लम्स ना पाए पड़ पाए। ये बेसन पड़ा है तो बहुत जल्दी बेसन फूलता है, तो इसको मैं बराबर चलाते रहना है, नहीं तो जो दही है वो फट जाएगा और कढ़ी हमारी जो है बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। और अभी मैंने इसमें नमक नहीं डाला है, नमक को हम बाद में डालेंगे, जब एक उबाल आ जाएगा उसके बाद इसमें हम नमक डालेंगे। देखिए बेसन कितना सारा फूल गया है ना। तो अब हम इसमें डाल देते हैं नमक, क्योंकि इसमें एक उबाल आ गया है तो इसमें नमक डाल दिया। नमक को अच्छे से मिक्स करेंगे। अब नमक डालने के बाद कढ़ी जो है थोड़ी सी हमारी पतली हो जाती है, है ना। तो चलो कोई नहीं, इसको हम बराबर चलाते रहते हैं बीच बीच में। और यहाँ पर हम फटाफट से यहाँ का जो हमारा प्लेटफॉर्म है वो थोड़ा सा गंदा हो गया, उसको मैं फटाक से साफ़ करती हूँ, क्योंकि जब हमारा प्लेटफॉर्म साफ़ नहीं होता तो मुझे बड़ा अजीब सा लगता है। मैं पूरा बीच बीच में साफ़ करती रहती हूँ, जिससे मेरा काम में अच्छे से मन लगा रहता है। तो इस तरह से होता है, हम अपनी आदत जैसी भी डाल लेते हैं बस वैसे ही पड़ जाती है, वही हमें आदत भी हो जाती है चीज़ों की, है ना, होता है। और और अभी आ गया है स्कूल से, मैं फटाफट से उसके लिए बनाती हूँ जूस। और स्कूल से आकर मैं कुछ ना कुछ उसके लिए बना के रखती हूँ, जिससे मैं उसको दे देती हूँ, क्योंकि आजकल छुट्टी जो है वो जल्दी हो जा रही है, क्योंकि एग्ज़ाम चल रहे हैं बच्चों के, तो छुट्टी जल्दी हो जाती है। तो खाना मैं थोड़ी देर में खाता है, तो पहले मैं उसको कुछ खाने के लिए दे देती हूँ या फिर जूस वगैरह बना के रख देती हूँ उसके लिए, तो वो आके पी लेता है। और ये जूसर ना बहुत ही अच्छा है, ये मैंने यहीं से लखनऊ से ही लिया था, ऑनलाइन नहीं लिया था, और काफ़ी अच्छा है ये। पहले मेरे पास एक जूसर था हाथ से हाथ से घुमाने वाला, उससे बहुत ही ज़्यादा गंदगी हो जाती थी। इस जूसर से क्या है, जूस भी अच्छे से निकल जाता है और गंदगी भी बिल्कुल भी नहीं होती। ज़्यादा हमें मौसमी को या फिर संतरे को काटना भी नहीं पड़ता, बस एक कट लगाते हैं और हमारा जो जू, जूस है पूरा बाहर निकल आता है। इस तरह से बस हमें इसके ऊपर इस तरह मौसमी रखना है और हल्के से प्रेस करना है और पूरा जूस बाहर आ जाएगा। बहुत ही अच्छा लगता है। और इसको मैं छान के देती हूँ, क्योंकि इसका जो पल्प है वो नहीं खाता है तो उसको उल्टी आने लगती है, तो मैं इसको छान देती हूँ। और जब मैं और मेरे हस्बैंड पीते हैं तो हम लोग तो ऐसे ही पी लेते हैं, क्योंकि ऐसे भी थोड़ा बहुत तो पल्प हमारे अंदर जाना ही चाहिए ना, तो हम लोग ऐसे ही पी लेते हैं, पर उसको हम छान के देते हैं। तो मैंने अभी को दे दिया है खाने पीने के लिए, वो अपना कर रहा है, टीवी देख रहा है साथ में। और यहाँ पर देखिए कढ़ी बहुत ही अच्छे से पक चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे पकौड़ियाँ, और पकौड़ियाँ को ना हम हल्के से हाथ से थोड़ा सा दबा देंगे और फिर हम इसको इसमें डाल देंगे और बस अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ी देर और पकने देंगे। कढ़ी हमारी बिल्कुल गाढ़ी हो चुकी है, ऊपर से इसके मलाई भी आ गई है। इतना हमें इसको पकाना होता। और ये ना मेरी मम्मी ने बोला था कढ़ी में जब ऊपर अच्छे से मलाई आ जाती तो समझ लो तुम्हारी कढ़ी अच्छे से पक चुकी है, अच्छे से मतलब बढ़िया से बनेगी। तो इसी तरह से मैं भी देखती हूँ कि हाँ मलाई आ गई है, ऊपर मलाई आ जाती तो समझ जाते हैं हाँ कढ़ी अच्छे से बन चुकी है। एक तरफ हम रख देते हैं चावल को बनने के लिए, क्योंकि हस्बैंड भी आ गए हैं, उनको भी खाना देना है। तो फटाफट से हम चावल भी बना लेते हैं। वैसे तो मैं मार निकाल के चावल बनाती हूँ, बट आज मैं बना रही हूँ कुकर में चावल। आपने मेरे वीडियोज़ में देखा होगा भी है ना कि मैं मार निकाल के ही चावल बनाती हूँ, तो आ, लेकिन आज मैं कुकर में ही बना लेती हूँ चावल, क्योंकि मुझे को ना आजकल पता नहीं क्या हो गया, कुकर के चावल बड़े अच्छे लगने लगे हैं, तो मैं कुकर में ही बना लेती हूँ चावल। फटाफट से चावल को बनने के लिए रखती हूँ और रोटियाँ भी बना लेती हूँ, फिर हम दोनों लोग साथ में बैठ के खाना खाएंगे। तो फ्रेंड्स मैं एक बात बता दूँ आपको, अगर आपने हमारा दूसरा चैनल धार्मिक अध्यात्म अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर सकते हो। उसमें आपको भगवान से रिलेटेड, धर्म से रिलेटेड, पूजा पाठ से रिलेटेड सारे वीडियोज़ मिलेंगे। काफ़ी अच्छे वीडियोज़ रहते हैं उस चैनल पर। आपको पता लगेगा कि कौन से फेस्टिवल किस डेट पर है, किस कौन सी पूजा कैसे करनी चाहिए। उस चैनल पर आपको सारे वीडियोज़ हमारे मिलेंगे। तो अगर आपने हमारा वो चैनल नहीं देखा है तो आप जल्दी से जाइए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो देखिए ये कढ़ी बनके हो गई तैयार। मैं इसी तरह से बहुत ही Simple तरीके से ही कढ़ी बनाती हूँ। और हाँ, मैंने इसमें थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाली थी। बस अब जब भी हम इस कढ़ी को खाएंगे ऊपर से तड़का लगाएंगे। बस इसी तरह से Simple सी कढ़ी रहती है, ये खाने में बहुत ही Testy लगती है। अभी हम फटाफट से बना लेते हैं रोटियां और चावल भी बन गया है, गैस को मैंने बंद कर दिया है। तो बस रोटियां बनाते हैं और फिर हम लोग खाना खाएंगे, फिर थोड़ा सा रेस्ट करेंगे, क्योंकि रेस्ट करना भी ज़रूरी होता है भाई, कितना काम करेंगे सुबह से। हम हाउस वाइफ को ना यही हो जाता है सुबह से काम में काम में, लेकिन अगर थोड़ा सा अगर हम रेस्ट ले लेते हैं तो, तो एनर्जी आ जाती है, है ना, फिर से काम करने में मन लगता है। और रोटी बनाने के बाद मैंने यहाँ पर की है क्लीनिंग। देखिए किचन भी मेरी पूरी साफ़ हो गई है, बर्तन भी मैंने तुरंत की तुरंत धुल के रख दिया है। बाकी जो भी हमारे किचन के कपड़े थे गंदे वो भी मैंने सारे साफ़ करके रख दिए हैं। अब हम लगाते हैं फटाफट से खाना, क्योंकि भूख बहुत लग रही है, तो अब हम खाना लगाते हैं। तड़का भी मैंने बना लिया था और तड़का में मैंने सिर्फ लाल मिर्च और राई का भी डाल सकते हैं, बट मैंने राई नहीं डाली, यहाँ पर मैंने लाल मिर्च डाली है। और ये साबुत वाली जो लाल मिर्च होती है ना, इसको अगर हम घी में भून कर खाते हैं तो बड़ी Testy लगती है। साथ में मैंने लिया है यहाँ पर प्याज, और यहाँ पर मैंने ग्वार फली की सब्ज़ी भी बनाई थी, तो बट उसका मैं मैं वीडियो नहीं बना पाई क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाता ना। ग्वार फली की रेसिपी तो आप मैंने बहुत बार पोस्ट किया। यहाँ पर मैंने चावल लिया है और प्याज है, हरी मिर्च है। हरी मिर्च मैं नहीं खाती हूँ, बस मैंने रख ली है <laughs> अगर हस्बैंड खाएंगे तो खा लेंगे। और चलिए देखते हैं कैसी बनी है कढ़ी, तो खाते हैं और फिर आपसे मिलते हैं, ठीक है। खा पी के फिर मिलते हैं आपसे, थोड़ा सा रेस्ट भी करेंगे।
तो फ्रेंड्स शाम का टाइम हो गया है। यहाँ पर देखिए मैंने सारे कपड़ों को बाहर से उठा के लाई और फिर मैंने सारे कपड़ों को फोल्ड करके रख दिया है। इस तरह से मैं करती हूँ अपने काम। और फ्रेंड्स, हम हाउसवाइफ के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि अपने हर काम का एक टाइम फिक्स करना कि इस टाइम हमें ये काम करना है, अपने इस काम को हमें इस टाइम पर करना है और कैसे करना है। ये सब चीज़ें अगर हम सीख जाते हैं ना तो हम अपने घर को बहुत ही अच्छे से संभाल लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ ज़रूर करिएगा। जल्दी मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए bye bye and take care.